अभी रिसेंटली ipl का फाइनल हुआ जहां पर सीएसके ने dhoni की कप्तानी के अंदर पांचवी बार ipl जीता। यहां पर सीएसके की बहुत अच्छी टीम नहीं थी, वो बेस्ट बॉलिंग टीम भी नहीं थी, वो बेस्ट बैटिंग टीम भी नहीं थी। ipl के अलावा dhoni दो वर्ल्ड कप भी जितवा चुके हैं। तो ऐसा क्या जादू करते हैं dhoni टीम के साथ में कि टीम बड़े-बड़े टूर्नामेंट जीत जाती है। जब dhoni खेला करते थे उस टाइम पे dhoni के बहुत सारे हेटर्स थे और वो कहते थे कि dhoni ने वर्ल्ड कप इसलिए जितवाया क्योंकि उस टाइम पे टीम बहुत स्ट्रांग हुआ करती थी, बहुत अच्छे बॉलर्स, बहुत अच्छे बैट्समैन हुआ करते थे। पर अगर इस ipl की बात करके चले तो इनके पास में कोई बहुत बढ़िया बॉलर नहीं था, कोई बहुत बढ़िया बैट्समैन नहीं था। पूरी टीम ने एक टीम की तरह परफॉर्म किया है और dhoni ने अपनी leadership कैपेबिलिटीज दिखाई है कि किस तरीके से वो एक कमजोर टीम से भी टूर्नामेंट जीत सकते हैं। थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हैं इसको। सबसे पहली चीज, अजिंक्य रहाणे। रहाणे को इंटरनेशनल टीम से निकाला गया क्या कह के कि वो बहुत स्लो खेलते हैं, और इस ipl के अंदर वो टॉप फाइव फास्टेस्ट प्लेयर्स में से एक थे। अगर ओवरऑल लिस्ट की बात करी जाए तो वो अभी second highest ever IPL strike rate wise है, अगर स्पेसिफिक बॉल की बात करी जाए तो। दूसरी साइड अगर शुभम दुबे को देखा जाए तो वो भी बहुत सारी ipl टीम छोड़ के जा चुके थे, हर दो साल के अंदर वो टीम बदलते थे, पर सीएसके ने उनका बेस्ट निकाला। देशपांडे जी जिनको कोई जानता नहीं था, उन्होंने लास्ट ओवर डिफेंड कर दिया दो इंटरनेशनल प्लेयर्स के खिलाफ। अगर हम सर रविंद्र जडेजा की बात करके चले तो भाई पूरे ipl के अंदर वो dhoni से आगे आए हैं। ये भी बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी थी। तो आज हम समझते हैं कि dhoni की क्या मैजिकल स्ट्रैटेजी है और इससे हम क्या सीख सकते हैं। आज मैं आपको leadership के बारे में बताने वाला हूं कि किस तरीके से dhoni बहुत अच्छे leader बन पाए हैं और आप भी किस तरीके से बहुत अच्छे leader बन सकते हैं। सबसे पहले समझते हैं एक अच्छा leader कौन होता है। अगर हम बुक्स की डेफिनेशन की बात करके चले तो leader एक ऐसा इंसान होता है जो सामने वाले को मोटिवेट करे और उससे काम निकलवा पाए। पर आज के टाइम पे कोई किसी की सुनना नहीं चाहता। आज के टाइम पे दुनिया इतनी कॉम्प्लेक्स हो गई है, एक बंदा बहुत सारे काम नहीं कर सकता। पुराने जमाने में जो लीडर्स होते थे वो लीड फ्रॉम द फ्रंट करते थे, सारा काम खुद करके दिखाते थे। पर आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं जिनको वो सारे काम आते ही नहीं है। इतनी ज़्यादा चीज़ें चेंज हो रही है। तो आज के टाइम पे leader कौन है? आज के टाइम पे वो leader है जो अपनी टीम को मोटिवेट करता है काम करने के लिए, वो अपने टीम मेंबर्स के बेस्ट स्किल्स को आइडेंटिफाई करता है और उनकी बेस्ट चीज़ों को निकालता है बेस्ट टाइम के ऊपर। अगर इस पूरी टीम के बारे में बात करके चले तो dhoni को पता था किस टाइम पे किसको लेके आना है। ओपनर पे ऋतुराज गायकवाड़ को उतारना है और किस तरीके से उनको मोटिवेट करना है और उनका बेस्ट निकालने की कोशिश करनी है। अगर ये सिचुएशन होती है तो कौन आएगा, अगर ये सिचुएशन होती है तो कौन आएगा। रहाणे को ही लेके चलो, रहाणे की ये Skill था कि वो टेक्निकली बहुत साउंड प्लेयर था, तो रहाणे को बस एक्सटेंशन ही तो कहा गया।
अगर देखा जाए एक डिफेंस, ड्राइव और छक्के के अंदर क्या डिफरेंस है? डिफेंस ऐसे होता है, ड्राइव में ऐसे कर दिया जाता है और छक्के में ऐसे कर दिया जाता है। यही तो डिफरेंस है। तो सबसे पहले मैं आपको एक फ्रेमवर्क समझाता हूं। आज के टाइम पे एक लीडर कोच होता है। अभी कोच को थोड़ा सा ब्रेक करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कोच होता क्या है। सबसे पहला सी आता है केयर। अपने टीम मेंबर्स के लिए आपको केयर करनी है। अब केयर करने से सबसे बड़ी चीज क्या होती है, वो आप पे ट्रस्ट कर पाते हैं। अगर आप उनका ख्याल रखते हो तो आपका भी वो ख्याल रखने की कोशिश करते हैं। अगला है ओ, ऑर्गेनाइज। आपको अपनी टीम को इस तरीके से ऑर्गेनाइज करना है कि कौन किस रोल के लिए बेस्ट फिट हो सकता है, किस टाइम पे किसको हमको यूज करना है। अगर इसको Cricket से रिलेट करके देखें तो अच्छा कप्तान कौन है जिसको पता है किस सिचुएशन पे किस बॉलर से डलवानी है, कब फास्ट डलवानी है, किस बैट्समैन के खिलाफ लेफ्ट आर्म स्पिनर आएगा, किसके अराउंड राइट हैंड स्पिनर आएगा। इसके बाद आता है अलाइन। अलाइन का मतलब आपको पूरी की पूरी टीम को अलाइन करना है एक कॉमन गोल के लिए। अगर हम ipl जीतने की बात कर रहे हैं तो ipl जीतना इज अ गोल। तो dhoni ने अपनी पूरी टीम को अलाइन किया कि हमको एक गोल की तरफ जाना है। अगर हम ipl फाइनल की बात करके चले तो बहुत प्लेयरों ने बहुत ज्यादा रन नहीं मारे, तो पूरी टीम ने रन मारे, क्योंकि पूरी टीम का गोल था कि हमको जीतना है। यहां पर इंडिविजुअल परफॉर्मेंस की बात नहीं हो रही थी, यहां पर टीम परफॉर्मेंस की बात हो रही थी। अगर इसको business से रिलेट करके चले तो यार हमको वो लोग अपनी टीम में नहीं चाहिए जो सिर्फ पैसे के लिए आते हैं। हमको वो लोग अपनी टीम के अंदर चाहिए जो एक बड़े गोल के लिए हमारे साथ जुड़े हैं, जो हम अचीव करना चाहते हैं अपने business के थ्रू, वो उसके लिए हमारे साथ जुड़े हैं, ना कि उनको कितनी सैलरी मिल रही है। इस चीज़ को मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया था। अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाई थी हायरिंग के ऊपर, जहां पर मैंने ये सारी की सारी चीज़ें बताई थी कि अगर आपको किसी को हायर करना है किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए, और अगर आप किसी कंपनी में हायर हो रहे हो तो किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। आई बटन में दे दिया, डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप जाके चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगला स्टेप आता है सी। सी मतलब चैलेंज। आज के टाइम पे लोगों को वो लोग पसंद है जो उनको चैलेंज करते हैं। उनको ये नहीं चाहिए कि हम ऑफिस में आए, बैठे, काम करें और चले गए। उनको रोज कुछ ना कुछ चैलेंज चाहिए ताकि उनको किक मिलती रहे काम करने के लिए। तो अगर हम Cricket से अगेन रिलेट करके चले तो देश पांडे को लास्ट ओवर देना एक क्रिटिकल सिचुएशन में उसके लिए चैलेंज था और उसने अपना बेस्ट निकाला वहां पर। यही काम है आज के टाइम पे। अगर आप एक अच्छी टीम बनाना चाहते हो, आप अपनी टीम को चैलेंज करो जितना ज़्यादा हो सकता है। अब ऐसे अनरियलिस्टिक चैलेंज नहीं डालना है जो कि वो पूरा नहीं कर सकते। आपको उनको मोटिवेट करना है, आप काम कर सकते हो, करके तो देखो। अब कंपनी के अंदर ये चीज़ कैसे अचीव कर सकते हैं? फीडबैक दो अपने टीम मेंबर्स को, एक ऑनेस्ट फीडबैक दो कि किस तरीके से आपको काम करना चाहिए। अपनी टीम के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको बहुत ज़्यादा हाई कर दो कि इतने पे तो हम मानते नहीं भाई, आपको और अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा तभी मजा आएगा काम करने में। और ये जो परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं ये मेजरेबल होनी चाहिए, मतलब आप उसको ट्रैक कर सको कि अगर मैं बात करके चलूँ मेरी digital marketing कंपनी है तो हम ट्रैक कर रहे हैं कि आप दिन के अंदर कितनी सोशल मीडिया पोस्ट बना पा रहे हो, नॉर्मली आप दो बना पाते हो, आपका चैलेंज है आपको तीन बना के देखने हैं, आप बना सकते हो। हमको मोटिवेट करना है तीन बनाने के लिए। और आपको मैं एक शॉकिंग चीज़ बता रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को अपनी एक्चुअल पोटेंशियल पता ही नहीं होती है। मैंने business के अंदर बहुत बार ऐसा किया है, अपने टीम मेंबर्स को बहुत ज़्यादा चैलेंज किया है और उनकी एफिशिएंसी को मैंने थ्री एक्स फोर एक्स तक कर दिया है। उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि उतना ज़्यादा काम कर सकते हैं, पर जब उनसे कराया, पहले तो वो डरे, उसके बाद मैंने मोटिवेट किया किया तो वो टू एक्स पे पहुंचे, टू पॉइंट फाइव एक्स पे पहुंचे, करते करते वो फोर एक्स पे पहुंच गए। और यहाँ पर सबसे लास्ट पॉइंट आता है हेल्प। आपको अपनी टीम की हेल्प करनी है उनके गोल अचीव करने के लिए। सिंपल सी बात, आप अपनी कंपनी के अंदर एक गोल अचीव करना चाहते हो, जो भी हो सकता है कि आपको दुनिया की सबसे बेस्ट कंपनी बननी है एक स्पेसिफिक फील्ड के अंदर, पर कोई अगर आपको ज्वाइन कर रहा है, उसका गोल ठीक है ये है कि आपको वहां तक पहुंचाना है, पर उसका गोल अपना खुद का भी है ना, उसका एक फाइनेंशियल गोल भी है, उसका एक इंटेलेक्चुअल गोल भी है, उसका एक इमोशनल गोल भी है, तो उसके बहुत सारे अलग-अलग गोल है। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको पूरा करना है। अगेन मैं हायरिंग वाली वीडियो रिकमेंड करूंगा, वहां पर मैंने ये सारी चीजें डिटेल के अंदर समझा रखी है। अब इसका एक छोटा सा हैक बताता हूं, अगर आप चाहो तो अपनी टीम के अंदर रिकग्निशन कर सकते हो कि अगर कोई अच्छा परफॉर्म करता है तो आप उसको रिकग्नाइजेशन दो। अगेन मैं इसको ipl से रिलेट कर रहा हूं। हमको पता था कि इस ipl के अंदर जो अंबती रायडू है वो शायद आखिरी बार खेल रहे हैं, तो जब ipl जीते तो dhoni ने अंबती रायडू को और जडेजा को ट्रॉफी उठाने के लिए बुलाया। dhoni एज ए कप्तान खुद लिफ्ट कर सकते थे, पर उन्होंने उन दोनों को बुलाया। रीजन क्या था? अंबती रायडू का लास्ट सीजन था और मुझे ऐसा लगता है कि dhoni रविंद्र जडेजा को ट्रेन कर रहे हैं उनके सक्सेसर के लिए। तो चलिए अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करते हैं, वो है मैनेजर्स और लीडर्स। कई लोग इसको सेम मान लेते हैं, कई लोग इसको ढंग से समझ नहीं पाते। इस चीज़ को डिटेल में समझाता हूँ। मैनेजर का मतलब क्या होता है? मैनेजर एक अथॉरिटी फिगर है जिसको एक ड्यूटी दी गई है, जिसकी उसको सैलरी मिलती है एक स्पेसिफिक टीम को मैनेज करने के लिए। अब जरूरी नहीं है कि वो मैनेजर लीडर भी हो। अगर एक मैनेजर लीडर होगा तो वो बहुत अच्छे रिजल्ट्स निकाल पाएगा और वो अपने काम को बहुत एफिशिएंट तरीके से कर पाएगा। तो किस तरीके से जाने कि हम एक मैनेजर है या फिर हम एक लीडर है? सबसे पहली चीज, आप वैल्यू को कैसे करते हो, काउंट करते हो या फिर क्रिएट देखते हो? एग्जाम्पल के लिए मैं अपने टीम मेंबर्स को किस तरीके से देखूंगा कि आपने वीकली कितने पोस्ट बनाए, या फिर मैं माइक्रो मैनेज करूंगा। मैं देखूंगा कि हर एक घंटे में उससे पूछूंगा कि बता कितना हुआ, हर एक घंटे में पूछ रहा हूँ कितना हुआ, या फिर मैं उसको पूरी फ्रीडम दे रहा हूँ, ठीक है तू कर, मेरे को अल्टीमेटली ये गोल चाहिए, मेरा ये गोल अचीव कर, मुझे नहीं देखना इस गोल को अचीव करने के लिए तेरे कोई पांच स्टेप लेने हैं ना, तू कहाँ तक पहुंचा है। अल्टीमेट मेरे को जो गोल है वो कंप्लीट होना चाहिए। जो अच्छे लीडर्स होते हैं वो गोल के ऊपर देखते हैं, वो स्टेप्स के ऊपर नहीं देखते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आपको चेक करना है आपके जो टीम मेंबर्स है वो आपके साथ में इसलिए है क्योंकि आपके पास में पावर है या फिर आपके पास में इन्फ्लुएंस है। अब इस चीज़ को समझाने की कोशिश करता हूं। आप उनके मैनेजर हो और कंपनी ने आपको उसके ऊपर लगा रखा है तो इसलिए वो आपकी बात सुनते हैं।
पर एक इन्फ्लुएंसर का मतलब क्या हुआ, जो उनके डिसीजन प्रोसेस को इम्पैक्ट कर सके। तो इसको कैसे टेस्ट किया जाए? इसका सबसे आसान तरीका है, अगर कोई लोग आपसे एडवाइस मांगने के लिए आ रहे हैं जो कि आपकी टीम मेंबर्स नहीं है, आउटसाइड द टीम मांग रहे हैं, या फिर आपके जो सबऑर्डिनेट्स है वो आपसे पूछ रहे हैं, तो मतलब मान के चलो आप एक इन्फ्लुएंसर। तो आज के टाइम की थोड़ी सी Leadership समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा चेंज आया Leadership के अंदर। जब मैं एमबीए किया करता था तो हमको Leadership जो पढ़ाई गई थी, जब मैं काम करने के लिए गया तो मुझे पता लगा यार ये तो गेम ही पूरी पूरी अलग है, मुझे कुछ और पढ़ाया गया था, दुनिया किसी और तरीके से चल रही है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, आज के टाइम पे चीज़ें बहुत चेंज हो गई है। अगर मैं एक digital marketing एजेंसी चला रहा हूँ तो उसके लिए अलग अलग स्किल्स चाहिए। आपको डिज़ाइनिंग स्किल्स भी चाहिए, आपको कंटेंट जनरेशन भी चाहिए, आपको एनालिटिक्स Skill भी चाहिए, आपको डैश Skill भी चाहिए, डैश Skill भी चाहिए। और वो पांचों Skill मेरे अंदर है या नहीं है पता नहीं भाई। तो अगर वो पांचों Skill मेरे अंदर नहीं है तो मैं कभी leader बन ही नहीं सकता, ऐसा नहीं है ना। अगर आज के टाइम पे एक अच्छे leader की बात करके चले तो वो कौन है, वो उन पांचों Skill को आइडेंटिफाई करता है कि ये वाला Skill इसमें अच्छा है, ये वाला Skill इसमें अच्छा है, ये वाला इसमें है, और वो पांचों को जोड़ के एक बेस्ट रिजल्ट निकालने की कोशिश करता है। तो मेरे हिसाब से अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि आप leader अच्छे हो या फिर नहीं हो, आपके अंदर Leadership प्रॉपर्टी है या फिर नहीं है। अगर आप leader अच्छे हो तो वेरी गुड, अगर नहीं हो तो मैं आपको पहले ये बताता हूँ कि एक अच्छा leader होने के लिए आपके अंदर क्या-क्या हैबिट्स होनी चाहिए और किस तरीके से आप उसको डेवलप कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़, एक अच्छा leader कौन है जो अपनी टीम को आइडेंटिफाई कर सके, वो समझ पाए कि मेरी टीम मेंबर्स कौन-कौन है, उनके अंदर क्या Skill सेट है, साथ में उनकी मोटिवेशंस को भी जान पाए। कई लोग हमारी टीम के अंदर गुस्से से मोटिवेट होते हैं, कई लोग हमारी टीम के अंदर उनको फाइनेंशियल बोनस दिया जाए तब मोटिवेट होते हैं। तो क्या रीज़न है हमारी टीम के Motivation का, हमको एज अ leader समझने की कोशिश करनी है। दूसरी चीज़, जो leader होता है वो टीम को लेके बहुत ज़्यादा क्लियर होता है। रोल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करके चले, उसको पता होता है कि मेरे इस टीम मेंबर का ये रोल है, इसको इस टाइम पे ये चीज़ करनी है। अगेन मैं इसको Cricket से रिलेट कर रहा हूँ। एक अच्छा Cricket का leader वो है या फिर अच्छा कप्तान वो है जिसको पता है कि ये डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, किस सिचुएशन पे इसको लेके आना है, जब विकेट्स नहीं आ रही तो किसको लेके आना है, अगर इस टाइम पे तेज रन चाहिए तो मुझे किसको बैटिंग के लिए भेजना है। अगली चीज, leader को ये कम्युनिकेट आराम से करना है कि उनकी टीम किसके लिए काम कर रही है, leader के लिए काम नहीं कर रही है, ठीक है, हमारे लिए काम नहीं कर रही है, वो बहुत सारे लोगों के लिए काम कर रही है। वो किसके लिए काम कर रही है? वो कंपनी के लिए काम कर रही है ताकि कंपनी पैसा कमा पाए। वो कस्टमर्स के लिए काम कर रही है, जो कस्टमर्स है उनको अच्छा प्रोडक्ट मिल पाए। वो अपने साथ वाले कलीग के लिए काम कर रही है क्योंकि अगर आउटपुट नहीं निकलेगा, कंपनी लोगों को निकालेगी तो उनके कलीग्स की नौकरी जा सकती है। वो अपने लिए काम कर रही है ताकि उनको फाइनेंशियल बेनिफिट मिले, सब कुछ मिले। और वो अपने मैनेजर के लिए भी काम कर रही है क्योंकि वो चाहते हैं मैनेजर के गोल्स कंप्लीट हो पाए। अच्छा leader वो भी होता है जो वैल्यू सिस्टम के साथ में चलता है।
अब ये वैल्यू सिस्टम क्या होता है, देखो समझने की कोशिश करो, हर कंपनी के अबाउट अ सेक्शन के अंदर वैल्यूज लिखी होती है, हम ऑनेस्ट है, हम डैश है, हम डैश है, डैश है, ठीक है, पर वो सिर्फ पेपर बने होते हैं। क्या कंपनी उसको फॉलो कर रही है फिर नहीं कर रही है। एक अच्छे leader की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि उसकी टीम उस वैल्यू सिस्टम को फॉलो करे, उसको वो करना ही करना है। एग्जाम्पल लेके चलता हूँ, तो अभी हमने digital marketing का कोर्स लॉन्च किया, जहाँ पर स्टार्टिंग में हमने इंट्रोडक्टरी डिस्काउंट निकाला, ठीक है, जहाँ पे हमने कूपन कोड लगा फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट का, तो प्राइस हमने ट्वेंटी थाउजेंड कर रखा था, फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट लगा, आपको दस हज़ार रुपये का कोर्स पड़ जाएगा। अब एक बंदे ने बिना डिस्काउंट कूपन के ले लिया, अब उसने हमारी टीम को कॉन्टैक्ट किया, मैंने गलती से ले लिया, मुझसे बिना पूछे उसको रिफंड कर दिया गया। तो ये चीज़ क्यों हो पाई? वैल्यू सिस्टम, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि मैं क्या बोलूँगा, ये वैल्यू सिस्टम है कि ठीक है हमको ऑनेस्ट रहना है, हमको ये रहना है, खाली पेपर पर नहीं लिखा हुआ, उनको पता है कि किस तरीके से कंपनी चलनी है और किस तरीके से काम होना चाहिए। जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी के डायरेक्टर ने एक बहुत बढ़िया चीज़ बताई, उन्होंने बोला कि अगर आप अपने अराउंड उन लोगों को रख लेते हो जिनको आप ट्रस्ट कर सकते हो, तो कभी भी आप कोलैबोरेटिव कोई भी डिसीजन लेते हो तो गलत नहीं जाता है। इसका मतलब ये है कि अगर मैं उन लोगों के बीच में रहता हूँ जिनके पास पूरी अथॉरिटी है, या फिर वो मुझे ऑनेस्टली सब कुछ बता सकते हैं और मैं उनको ऑनेस्टली सब कुछ बता सकता हूँ, तो जब भी मैं कोई डिसीजन लूँगा उनसे पूछ के या आपस में डिस्कस करके, तो वो कभी गलत नहीं होगा। बहुत डीप चीज़ है अगर इसको समझने की कोशिश करो। और इसका लास्ट और इंपॉर्टेंट Skill बता रहा हूँ, वो है बी ऑथेंटिक, ठीक है। आप leader हो, आप मैनेजर हो, तो क्या होगा एक टाइम पे अगर आप अच्छे leader बन जाओगे ना तो आपके अंदर अनबीटेबल वाली फील आ जाएगी, अपन ही भगवान है वाली वाला फील आने लग जाएगा। तो इट्स बेटर कि आप ऑनेस्ट रहो, ठीक है, आप रिलेटेबल रहो अपनी टीम मेंबर से, आप वनरेबल रहो। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपके घर पे लड़ाई हो गई, आप अपनी टीम मेंबर के बारे में आए घर पे बहुत कलेश चल रहा है। वनरेबल का मीन्स ये है कि आप उनको ऐसी स्टोरीज बता पाओ जो कि वो रिलेट कर सकते हैं। अगर वो आपसे कोई पर्सनल एडवाइस मांगने के लिए भी आ रहे हैं और उनकी लाइफ में कोई ट्रेजेडी हुई है और आप उसको गाइड कर सकते हो और आपके पास भी ऐसा कोई एक्सपीरियंस था, तो आप उसको शेयर करो। अब कई लोगों के दिमाग में आएगा कि मैं सारी चीज़ें अपनी टीम मेंबर को क्यों बताऊं, मैं मालिक हूं, मैं बड़ा आदमी हूं। ये एक अच्छे leader की प्रॉपर्टीज़ नहीं है। अब कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि अगर आप अच्छे leader बनना चाहते हो तो क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती है एक अच्छे leader के अंदर। अगेन आप बताना कि आपके अंदर इनमें से क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है। सबसे पहली प्रॉपर्टी है leader जर्नलिस्ट होते हैं। मतलब मैं अपनी बात करके चलूं तो मैं digital marketing में सारी फील्ड्स के बारे में जानता हूं। क्या मैं ग्राफिक में बहुत अच्छा हूं? क्या मैं ग्राफिक डिजाइनर को रिप्लेस कर सकता हूं? शायद नहीं। क्या मैं कोडिंग के अंदर बहुत अच्छा हूं? शायद नहीं। क्या मैं इसके अंदर अच्छा हूं? शायद नहीं। हो सकता है कि अगर पांच Skill चाहिए उसमें से दो Skill के अंदर मैं बहुत अच्छा हूं पर तीन के अंदर नहीं हूं।
पर मुझे वो पांचों चीज़ें आती है। जैसे मैं अपनी बात करके चलूँ तो हमारी टीम के अंदर हम क्या कोशिश करते हैं, एटलीस्ट कोर टीम के अंदर, क्योंकि मेरा मानना है जो भी कोर टीम है वो फ्यूचर leader बनेंगे, तो फ्यूचर leader बनेंगे तो उनके पास ये जर्नलिस्ट वाली प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। तो हम कहते हैं कि हमारी टीम में सब मेंबर्स को एडिटिंग आनी चाहिए, सबको कैनवा आना चाहिए, <laughs> सबको स्क्रिप्ट राइटिंग आनी चाहिए, सबको हमारे यूट्यूब के एनालिटिक्स देखना आना चाहिए। तो बेसिकली जो जो एक कोर कोर चीज़ें हैं जो मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें हैं जो सबको आनी चाहिए, वो आनी चाहिए। एक अच्छा leader एक स्ट्रैटेजिस्ट होता है, वो टेक्निकल चीज़ें जानता है पर उसको ओवरऑल स्ट्रैटेजी बनानी भी आती है। अब ये स्ट्रैटेजी क्या है? स्ट्रैटेजी को समझने के लिए तीन इंपॉर्टेंट स्किल्स है जो कि एक leader को चाहिए कि वो अपनी टीम के अंदर डाल सके। सबसे पहली चीज़ है लेवल शिफ्टिंग करना। लेवल शिफ्टिंग करना मतलब कब मुझे ज़्यादा दिमाग लगाना है, कब मुझे दिमाग नहीं लगाना है, किन चीज़ों में मुझे Focus करना है, किन चीज़ों में मुझे Focus नहीं करना है। बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिसके अंदर ज़्यादा एफर्ट नहीं डालना होता पर टीम मेंबर्स डालते हैं। दूसरा है पैटर्न रिकग्निशन। अपनी टीम मेंबर्स को पैटर्न रिकग्नाइज करने वाली चीज़ भी सिखानी है कि ऐसा हुआ था तो हम ऐसा करते हैं, ऐसा हुआ था तो ऐसे करते हैं। अगली चीज़ है मेंटल स्टिमुलेशन, और ये एक गलत टेक्निक है जो सिखानी है, वो ये है कि उनको समझ में आना चाहिए कि मैं क्या बोलूँगा और क्या होगा, मैं किससे किस तरीके से काम निकलवा सकता हूँ। तो लॉजिकली मेरा मानना है कि हमको कोशिश करनी है कि जो हम Leadership प्रॉपर्टी अपने अंदर लेके आए हुए हैं वो हम अपनी टीम के अंदर भी डालें, मतलब उनके अंदर भी वो वाली प्रॉपर्टीज आए कि वो लोगों को एम्पैथाइज कर पाए, वो समझ पाए, और लोगों को जब वो बोले ना तो उनको पता हो अगर मैं ये बोलूँगा तो वो ऐसा रिस्पॉन्ड करेगा, ये बोलूँगा तो ऐसा रिस्पॉन्ड करेगा। तो अगर बात करके चले एक अच्छे leader की, वो ये तीन Skill भी अपनी टीम मेंबर्स के अंदर डालता है। एक अच्छा leader डिप्लोमेट होता है, वॉरियर नहीं होता है। मतलब वो लड़ने नहीं लग जाता, वो बातों को घुमा देता है। अगर उसको लगता है कहीं पे आर्ग्यूमेंट जा रही है तो आर्ग्यूमेंट पे बढ़ता नहीं है, वो बातों को इस तरीके से घुमाता है कि सामने वाला भी कुछ रहता है, वो भी कुछ रहता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा Leadership का लेसन समझ में आया होगा, आपको पता लगा होगा कि Leadership प्रॉपर्टीज किस तरीके से आप डेवलप कर सकते हैं, और आपको ये Dhoni जी भी समझ में आए होंगे कि किस तरीके से Mahendra Singh Dhoni इतने अच्छे leader है। हमने जितनी चीज़ों के बारे में बात करी है ना, ये सारी चीज़ें Mahendra Singh Dhoni के अंदर है। क्या आप में है? नीचे कमेंट में बताओ। और जो मैं आपको ये सुपर पावर दी है, इसको अपनी लाइफ के अंदर इस्तेमाल करो। Cricket खेलते हो तो वहाँ यूज़ करो, business करते हो तो वहाँ यूज़ करो, नौकरी करते हो तो वहाँ यूज़ करो। ऑल द बेस्ट. चलिए बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।